नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपकी जानकारी में होगा कि भारत सरकार ने एक cash LTA assistance scheme central government employees के लिए 12 अक्टूबर 2020 को डिक्लेयर करी थी। बाद में भारत सरकार ने 29 अक्टूबर 2020 को एक प्रेस रिलीज के थ्रू इस पर्टिकुलर स्कीम का बेनिफिट प्राइवेट सेक्टर के employees, स्टेट गवर्नमेंट के employees के लिए भी करने की घोषणा करी थी। तो जो प्राइवेट सेक्टर के employees हैं, से फॉर एग्जांपल बैंक के, कॉरपोरेशन के या कंपनीज के एम्प्लॉय, उनको इस पर्टिकुलर नई स्कीम में LTA की एग्जम्पशन कैसे मिलेगी अगर वो GST Invoice सबमिट कर देते हैं, तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इसी पॉइंट पर आपसे एक छोटा सा डिस्कशन करने जा रहा हूं। दो मुख्य बिंदु हैं दोस्तों, eligibility criteria को समझना और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स या क्वेश्चन क्या है, और उससे पहले एक एग्जांपल भी आपके सामने इस स्कीम को समझने के लिए मैं इस वीडियो में रखूंगा। तो दोस्तों सबसे पहले eligibility criteria समझना है। बेसिकली कॉन्सेप्ट ये है कि प्राइवेट सेक्टर के employees को या पीएसयूज के employees को जनरली चार साल के एक ब्लॉक में दो साल किन्हीं दो बार LTA की exemption section 10 clause 14 of income tax act के हिसाब से लेने की एग्जम्पशन की एग्जम्पशन लेने की फैसिलिटी मिलती है, प्रोवाइडेड वो एक्चुअली किसी पर्टिकुलर जगह पर अपने अपने परिवारजनों के साथ घूम करके आए और travel expenditure को क्लेम करें। travel expenditure में केवल आने जाने का किराया ही शामिल होता है, चाहे वो एयर फेयर हो, चाहे वो रेलवे फेयर हो, चाहे वो टैक्सी अथवा बस का किराया हो। अब इशू यहां पर यह है सर कि ये जो नई स्कीम आई जो प्राइवेट सेक्टर के employees के लिए भी गवर्नमेंट ने बोला, तो गवर्नमेंट ने इसमें क्या eligibility criteria फिक्स करे कि सरकार ये मानती है कि जो स्कीम हम अभी लेकर के आए हैं जिसमें हम ये बोल रहे हैं कि आपको घूमने फिरने जाने की, क्योंकि कोविड नाइन्टीन ने सबको बांध दिया, तो घूमने फिरने जाने की जरूरत नहीं है। अगर आप चाहें तो आपका जो करंट ब्लॉक है 2018-2021, यानी ये चार साल के ब्लॉक के लिए आप कुछ expenditure करें। क्या expenditure? You need to spend, you need to spend three times, three times sir, three times of your LTA on buying goods and services that attract GST at the rate 12% और above. यानी आप 12% या उससे ऊपर के GST वाले कोई खर्चे या सर्विसेज अवेल करते हैं तो आपको बिना घूमे फिरे भी LTA की एग्जम्पशन इनकम टैक्स लॉ में लेने की अनुमति दे दी जाएगी। इस पर्पजेज से सर जो डेट ऑफ परचेज है वो आपकी डेट ऑफ परचेज होनी चाहिए 12 अक्टूबर 2020 से लेकर के 31 मार्च 2021 के बीच तक की। और आपका जो पेमेंट है सर, ये बड़ी इंपॉर्टेंट कंडीशन है कि जो रिस्पेक्टिव पेमेंट आप गुड्स या सर्विसेज के लिए करेंगे वो डिजिटल मोड से होना चाहिए। डिजिटल मोड का मतलब क्या है? आप credit card, debit card, UPI, Paytm इस प्रकार की फैसिलिटीज से उन पर्टिकुलर सर्विसेज या गुड्स के लिए पेमेंट करेंगे, यानी इवन चेक्स तक के पेमेंट को सर यहां कवर नहीं किया।
और मैक्सिमम एलिजिबिलिटी जो है पर फैमिली पर्सन सर छत्तीस हजार की एक कैपिंग तय कर दी गई है। तो ये eligibility criteria में रहते रहते दोस्तों, अगर आप 31 मार्च 2021 तक आपका जो LTA exemption claim बनता है उसके तीन गुने तक का खर्चा 12% या उससे ज्यादा वाली गुड्स एंड सर्विसेज पर करते हैं तो आपको यहां पर LTA exemption की सुविधा अवेल करने का बेनिफिट मिल सकता है। अब यहां दोस्तों आपके सामने एग्जाम्पल के थ्रू ये पर्टिकुलर एग्जम्पशन कैसे मिलेगी रखने की कोशिश करता हूं। सिर्फ फॉर एग्जाम्पल कोई मिस्टर एक्स हैं जो किसी कंपनी में कार्यरत हैं और उन्हें पच्चीस हजार रुपए पर फैमिली मेंबर के हिसाब से मैक्सिमम चार फैमिली मेंबर्स के लिए टोटल LTA लेने की उनकी पॉसिबिलिटी है एक लाख रुपए। अब वो LTA क्लेम एक लाख रुपए क्लेम करना चाहते हैं, उनको इस स्कीम में बिना घूमे फिरे अगर वो जीएसटी गुड्स या जीएसटी सर्विसेज 12% या उससे ऊपर के खर्च करते हैं तो मिनिमम उन्हें तीन लाख रुपए का खर्चा करना है, यानी तिगुना। मान लीजिए सर उनकी एक्चुअल स्पेंडिंग केवल दो लाख चालीस हजार ही हुई, तो फिर गवर्नमेंट ने क्या बोला कि साहब ओके, इसका वन थर्ड यानी अस्सी हजार रुपए का LTA तो आपका एम्प्लॉयर एग्जाम कर देगा और बाकी का जो बीस हजार है सर वो आपका LTA टैक्सेबल हो जाएगा। तो I hope ये एग्जाम्पल आपको इस पर्टिकुलर व्यवस्था को समझने में हेल्प करेगा। अब दोस्तों यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स या क्वेश्चंस हैं जो क्विकली आपके सामने रखता हूं। What if if the full amount is not spend, जैसे तिगुनी राशि अगर आपको पिछले एग्जांपल में भी एक लाख पर तीन खर्च करनी थी और आपने केवल दो लाख चालीस हजार खर्च किया तो सर प्रोपोर्शनेट एग्जम्पशन आपको मिलेगी, बाकी के अमाउंट पर आपका एम्प्लॉयर टीडीएस काट लेगा। Should one opt for this this scheme, ये तो बहुत बड़ा क्वेश्चन है सर। अगर मान लीजिए आपको अभी जल्दबाजी नहीं है, आपका LTA लैप्स नहीं हो रहा और तिगुना खर्चा आप किसी इसी पर्पस से नहीं करने जा रहे, आपका अदरवाइज भी कोई हैवी इन्वेस्टमेंट हो रहा है जिसमें आपको जीएसटी 12% या ज्यादा लग रहा है, तो तो सर आप इस स्कीम का बेनिफिट उठाइए। और अगर आपको लगता है कि नहीं साहब मैं तो अगले साल भी घूमने जा सकता हूं because corona control हो जाए, ईश्वर करे, तो ऐसी परिस्थिति में सर आप जल्दबाजी में इस स्कीम का बेनिफिट उठाने के लिए उद्यत ना हो। Whether LTA exemption also goes along with new slab rate system, ये एक बड़ी अजीब सी भारत सरकार ने यहाँ व्यवस्था कर रखी है, क्योंकि नया जो सेक्शन आया है सर उसमें नया सेक्शन जो स्लैब रेट का नया सिस्टम लेकर के आए हैं उसमें सर section 10 क्लॉज 14 का बेनिफिट देने की बात नहीं है। तो यानी अगर आप वित्त वर्ष 2020-21 में नए स्लैब रेट में टैक्सेशन का ऑप्शन लेंगे तो LTA की एग्जम्पशन वैसे ही नहीं मिलेगी, तो वो भी एक व्यवस्था यहां पर देखने लायक है। Can there be more than one invoices, जो मैंने 12 अक्टूबर 2020 से 31 मार्च 2021 की डेट बेली बोली आपको, मान लीजिए सर उस दौरान आपके पास में 50 ऐसे इनवॉइस हो गए जिसमें आपका 12% या ज्यादा का जीएसटी पेमेंट है, कोई दिक्कत नहीं है सर, सारे इनवॉइस आपके इस स्कीम में टोटल अमाउंट की क्लेमेबिलिटी के लिए माने जाएंगे, शामिल किए जाएंगे। Is there a prescribed format for claiming exemption? As such कोई फॉर्मेट नहीं है सर, आपको अपने डिक्लेरेशन के साथ में रिलेवेंट इनवॉइसेस की सपोर्टिंग के साथ ये बात रखनी है। <coughs> Whether invoices should be in the name of employee only? Yes sir, ये बात ध्यान रखिए, आप जिन इनवॉइसेस का एग्जम्पशन क्लेम कर रहे हैं वो आपके स्वयं के नाम में होने चाहिए यदि आप एम्प्लॉय हैं तो। Can digital payment be made from other person account? इसमें बहुत क्लैरिटी नहीं है, लेकिन जितनी बात समझ में आई है सर, जैसे फॉर एन एग्जांपल मैं अपनी स्पाउस के क्रेडिट कार्ड से, डेबिट कार्ड से अगर पेमेंट करता हूं या खास रिलेटिव के क्रेडिट डेबिट कार्ड से पेमेंट करता हूं तो ऐसे पर्टिकुलर डिजिटल पेमेंट को भी माना जाना चाहिए। Whether procurement from e commerce platform will apply, जैसे फॉर एन एग्जांपल मैंने कोई मोबाइल परचेस किया सर ऑनलाइन, कोई इलेक्ट्रिक आइटम परचेस किया जहां मुझे 12% 18% की रेट लग गई सर, तो ऐसी परिस्थिति में वो आइटम भी सर क्वालिफाई करेगा इस स्कीम में आने के लिए। एक और बात दोस्तों, आप लोग ऑनलाइन ये भी सर्च कर सकते हैं कि ऐसे कौन-कौन से आइटम हैं जो 12% या ज्यादा की जीएसटी रेट पर आ रहे हैं, ताकि जब आप इस तरीके की स्कीम में कोई बेनिफिट लेना चाहें तो आपको पता हो कि अच्छा ये पर्टिकुलर खरीद मैं करता हूं। से फॉर एग्जांपल आपने व्हीकल खरीदा, टीवी खरीदा, फ्रिज खरीदा, इस तरीके की चीजों पर जनरली सर 12% या प्लस का जीएसटी लगता है। तो आपको यह समझना बहुत जरूरी है कि मेरा कौन सा खर्चा सर इस स्कीम में जाने के लिए मेरे लिए बेनिफिशियल हो सकता है। तो आई होप ये क्वेश्चन सर आपको इस स्कीम को अवेल करने या नहीं करने के संदर्भ में निर्णय लेने में मदद करेंगे। तो दोस्तों इसी आशा के साथ कि ये वीडियो आपके लिए किसी प्रकार से काम की रहे, it should be useful to you, और बहुत सारी शुभकामनाओं के साथ wishing you all the best, thank you very much, जय हिंद।